कोरोना से बचाओं के लिए लगातार वैक्सीन के टीके लगाने का कारिय जारी है जिसके चलते करनाल के सरकारी हॉस्पिटल में ये कारिय चल रहा है जिसमें फ्रंट लाइन वरकर वैक्सीन के टीके लगवा कर इस महामारी से बचने के लिए आ गया रहे है इसी कड़ी में आज करनाल डिवीजन के कमिशनर संजीव वर्मा ने स्वेम सरकारी हॉस्पिटल पहुँच कर वैक्सीन का टीका लगवाया इस अवसर पर संजीव वर्मा ने समाचार एक्स्प्रिस को जानकारी देते हुए बताया कि ये टीका पूरी तरह से सुरक्षित है उन्होंने लोगों से आवान किया कि वैक्सीन के टीके लगवाने के इस अभियान में आगे आएं और महामारी से देश को बचाने में एहम भूमी का निभाएं यहां हम आपको बता दे कि इससे पहले जिला प्रशासन की ओर से जिला उपायुक्त निशांत कुमार यादव, पुलिस अधिक्षक गंगाराम पुनिया वान्य सरकारी उच्च अधिकारी वैक्सीन का टीका लगवा चुके हैं वहीं आज डिवीजन कमिशनर संजीव वर्मा ने वैक्सीन का टीका लगवा कर ये संदेश दिया है कि वैक्सीन सभी को लगवानी चाहिए ताकि इस महामारी से बचा जा सके मैं गुड़ पीड कर रहा हूं और आप से भी नवेदन है कि आप जदी से जदी से वैक्सीन को लगवाईए और अपने आपको श्रक्षित की अब लोगों को और कुछ कहना चाहेंगे सर जैसे इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है कुछ नहीं और इसमें बहुत अच्छी है जो पोच च्छी मैडिकरी लगवाई सामने लगवाई है तो बड़े-प्यार से लगा रहे हैं बड़े पयार से हांडल कर रहे हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है सभी सियारा है दिवेदन है कि वो आए उस्पितल में और अपना वैक्षीन का लगवाए और अपना आपको स्रक्षित करें अबने एक वैड़ा स्पितल आपको स्रक्षीन का नूंचे आपको स्रक्षित करें